रोटी बनाते समय ना करें ये गलतियां नमबर एक कभी भी घर में जगरा करते हुए रोटी न वनाएं असांत मन्द से बनाया गया खाना परिवार के लिए जहर का काम करता है और घर में कलेश और नकरात्मक्ता और भी बढ़ जाती है नमबर दो घर की रोशाई में रोटी गीन कर नहीं बनानी चाहिए इससे घर में दरिदरता आने लगती है नमबर तीन घर में हमेशा चार फाच रोटी जादा ही बनानी चाहिए इससे मा अनफूर्न फ्रसन रहती है और आर्थिक इस्तिती वी सही रहती है नमबर चार घर में कभी भी बासी आटे की रोटियां नहीं बनानी चाहिए बासी आटे का संबंद राहू से होता है ऐसे आटे की रोटी बनाने से परिवारिक कलेश बढ़ सकता है अगर कोई भी मेहमान या साधू संत आपके घर आ जाये तो उनके लिए बासी आटे की रोटी नहीं बनानी चाहिए इससे मालक्ष्मी नाराज होती है जिससे हसते खेलते घर को बरवाद होने में देर नहीं लगती मैं आसा करता हूँ कि यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और जादी चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद